17 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर गोरखपुर में स्वच्छता अभियान का शुभारंभ किया गया। योगी सरकार के कैबिनेट मंत्री swatantra dev singh ने इस मौके पर समाजवादी पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा कि उनकी सरकार में बेटी घर से बाहर नहीं निकल पाती थी। व्यापारी शाम के पहले ही सो जाता था। ठेकेदार को देखकर एक्सीएन बाथरूम में भाग जाता था। आपको बता दें, यूपी के जल शक्ति मंत्री और गोरखपुर के प्रभारी मंत्री swatantra dev singh का कहना है कि आपने सपा शासन को देखा है। सपा शासन में पाँच बजे के बाद कोई भी बेटी घर से बाहर नहीं निकल पाती थी। हरिद्वार में पाँच बज जाता था तो व्यापारी सो जाता था। रात में उत्तर प्रदेश में लोग सफ़र नहीं करते थे। आपने देखा था वो स्थिति, लाइट नहीं आती थी, टेंडर कोई डाल नहीं सकता था। एक ठेकेदार ऑफिस में पहुंचता था तो एक्सीएन बाथरूम में भाग जाता था। गुंडई चरम सीमा पर थी। यूपी के जल शक्ति मंत्री swatantra dev singh मंगलवार को प्रभारी मंत्री बनने के बाद पहली बार गोरखपुर पहुंचे हुए थे और उन्होंने रामगढ़ताल पर स्वच्छता अभियान का शुभारंभ किया। उन्होंने समाजवादी पार्टी की पिछली सरकार पर जमकर निशाना साधा। स्वच्छता अभियान का शुभारंभ करने के बाद उन्होंने समाजवादी पार्टी पर निशाना साधते हुए मीडिया से कहा कि वो लोग लूट लेते थे, खेत में ट्रैक्टर तो दूर फावड़ा भी उठा लेते थे। बेटा और पति खेत में पानी डालने जाते थे तो माँ और पत्नी दरवाजे पर इंतजार करते थे कि बेटा लौटेगा कि नहीं। बेटा जैसे पाकिस्तान बॉर्डर पर युद्ध लड़ने गया हो। लेकिन आज योगी सरकार में वो कह सकते हैं कि योगी सरकार के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश के अंदर पाँच बजे शाम को नहीं, रात को दस बजे भी गोरखपुर से बेटी सोने का जेवर पहनकर अपनी मां के साथ अयोध्या जा सकती है और शादी में सम्मिलित होकर सुबह दर्शन करके वापस लखनऊ आ सकती है। कोई बोल नहीं सकता है। व्यापारी आज राज के अंदर आ रहे हैं। आप रोड की कनेक्टिविटी देखिए, उत्तर प्रदेश में सड़कों का जाल देखिए। आप किसकी बात करते हैं? वो लूट लेंगे। नियुक्तियां झोले में लेकर चलते थे और नियुक्ति पत्र बांट रहे थे। आज राजभर, प्रजापति और सभी दूसरे पिछड़े वर्ग के लोग नौकरी पा रहे हैं। वे देख रहे हैं कि छोटे-छोटे जाति और वर्गों के लोग को क्या मिल रहा है। उन्होंने पूछा, बेटी कहीं पैसा लगा तो कहीं की पैसा न लगा, हमें तकलीफ हुई, लेकिन आज वो नौकरी पा गए। उनके पिताजी हमारी सरकार और हमें दौड़कर बधाई दे रहे हैं। उनके पिता के आंसू निकल रहे हैं। जीवन में पहली बार राजभर के बेटे को नौकरी मिली है। कहाँ मिलता था ऐसी नौकरी? आज जो ज्ञान अर्जित करेगा, जो मेरिट में आएगा, जो पढ़ेगा, उसका सम्मान है। लेकिन ये लोग आपको लूट लेंगे, आप इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं। इनके समय में सड़कों पर हजार हजार मोटरसाइकिल दौड़ती थी, कोई रोक नहीं पाता था, कोई रोक नहीं पाता था इसलिए, और ये स्टंटबाजी करते थे। लेकिन आज योगी राज में सब जगह शांति है, सुखी हैं और लोग सुकून में जी रहे हैं।
स्वच्छता ही सेवा है। सेवा पखवाड़े के रूप में मनाया जा रहा है।
अब मैं
आदरणीय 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 मोदी जी का जन्म दिवस के रूप में सेवा पखवाड़ा के रूप में मनाया जा रहा है। और आदरणीय मोदी जी का एक तपस्या है, एक तप। कम आयु में ही एक गरीब परिवार में जन्म लेने के बाद भी पिताजी का सहयोग करते थे, स्वयं चाय बेचते थे और बचपन में ही संघ के प्रचारक के रूप में अपना कार्य शुरू कर दिया। फिर भारतीय जनता पार्टी में संगठन मंत्री के रूप में, देश के नेता के रूप में, और ऐसे ऐसे स्थानों का उनको प्रभार था, इनकी जिम्मेदारी थी। फिर भी वहाँ कार्यकर्ताओं का निर्माण करना, कार्यकर्ताओं को आगे बढ़ना बढ़ाना। तो आदरणीय मोदी जी का हमें हमेशा सपना रहा है, वह स्वच्छता अभियान के रूप में, चाहे जल संचय के रूप में, वृक्षारोपण, एक पेड़ माँ के नाम, ये सबसे हमारा जीवन स्वस्थ रहेगा, हम स्वस्थ रहेंगे। और जो गरीब का, गांव गरीब किसान का जो रुपया बर्बाद होता है हॉस्पिटल में, वो रुपया भी बर्बाद नहीं होगा। आप सपा शासन देखे थे, पाँच बजे के बाद कोई बेटी घर से बाहर निकलती थी? हरिद्वार में पांच बज जाता था तो व्यापारी सो जाता था, रात में सफर नहीं करता था उत्तर प्रदेश में। आपने देखा वो स्थिति? राज्य के अंदर लाइट आती थी, टेंडर एक भी कोई डाल नहीं सकता था, एक्सीएन जेई बाथरूम में भाग जाते थे, एक ठेकेदार ऑफिस में पहुंचता था तो गुंडई चरम सीमा पर, लोग लूट लेते थे, खेत में ट्रैक्टर तो दूर फावड़ा उठा लेते थे, ट्रैक्टर पानी जाने जा डिपेल पर पानी जब किसान पश्चिमी उत्तर प्रदेश से गोरखपुर डालने जाता था तो उसकी माँ पत्नी दरवाजे पर इंतजार करती थी कि बे, मेरा बेटा लौटेगा कि नहीं लौटेगा। जैसे लगता था कि पाकिस्तान के बॉर्डर पर गया हो। आज मैं कह सकता हूं मित्रों, योगी सरकार के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश के अंदर आज मैं कह सकता हूं पांच बजे शाम को नहीं, बारह बजे रात को भी गोरखपुर से बेटी सोने का जेवर पहनकर अपने माँ के साथ अयोध्या जा सकती है और शादी अटेंड करके और सुबह दर्शन करके वापस लखनऊ आ सकती है। कोई बोल।
UPNews9 के लिए गोरखपुर से धनेश कुमार की रिपोर्ट।